परिचाए हाशीश, मुझे जूस पीना पसंद है, क्योंकि ये ताकत देता है, जूस का स्वाद अच्छा होता है, और जब ये ठंडा हो, तो और भी अच्छा लगता है हाँ, तुम सही कह रहे हो पिरिंस, जरा ये बर्फ मुझे देना, मुझे अपनी गलास में एक दो और डालनी है हाँ, जरूर आशीश, मैं तुम से कुछ पूछना चाहता हूँ हाँ, क्यों नहीं, पूछो बर्फ पिघल क्यों रही है और जब हम इसे जूस में डालते हैं, तब भी ये पिघल जाती है ऐसा क्यों? ठीक है, मैं तुम्हें बताता हूँ बर्फ का पिघलना उश्मा गतिकी का एक उधारन है ब्रहमाण में कुछ भी ठंडा नहीं है प्रहमाण की प्रतीक वस्तू अपने परिवीश में उश्मा का विकरन करती है विश्व के उतकरम माप में निरंतर बढ़ोतरी हो रही है इस उतकरम माप के कारण बर्फ पिघलती है अच्छा, अब मुझे अपने प्रश्न का उत्तर मिल गया इसके बारे में जानना अध्यंत रोजक है तो ठीक है, आओ, मैं तुम्हें इसके बारे में विस्तार से बताता हूँ उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे उश्मा गतिकी को परिभाशित करना उश्मा गतिकी प्रक्रम की व्याख्या करना उर्जा की रुपांतरण की प्रणाली को समझना आंतरिक उर्जा की व्याख्या करना दाब आयतन कारे को समझना एंथालपी को परिभाशित करना विस्तीन वा गहन गुण धर्म में भेत करना और उश्मा धारिता की गर्ना करना कैलोरी मिती के बारे में चानना डेल्टा ह वा डेल्टा ए के बीच संबंद का विशलेशन करना उश्म रसायन के नियमों की व्याख्या करना बॉंड एंथालपी को समझना स्वाता प्राक्रम को परिभाशित करना गिप्स उर्जा की करना करना उश्मा गतिकी विज्ञान की उस शाखा को उश्मा गतिकी कहते हैं जिसमें उश्मा और अन्य उर्जा की रूपों के साथ उनके मात्रात्मक संबंधों की चर्चा होती है उश्मा गतिकी मूल रूप से तीन आधार भूद समाने करणों पर आधारित है पहले नियम में उड़ जाओं के विभिन स्वरूपों की सम्तुलिता के बारे में बात की जाती है दूसरे नियम में रासायनिक परिवर्तन की दिशा के बारे में बात की जाती है तीसरे नियम में उश्मा उतक्रम जैसे उश्मा गतिकी के मापधंडों का मुल्यांकन करने में सहायक है उश्मा गतिकी में प्रयुक्त आधार भूत शप्तावली निकाए प्रणाली की व्याख्या ब्रहमांड के उस भाग के रूप में की जाती है जिस पर खोज जारी है उधारन के लिए यदि हम पानी के गुण धर्मों पर तापमान के प्रभाव का अध्ययन कर रहे हैं तो प्रणाली के रूप में पानी लिया जाएगा परिवेश प्रणाली के अतरिक्त ब्रहमांड का भाग परिवेश के रूप में जाना जाता है उधारन के लिए यदि अभिक्रिया सम्मिश्रण एक बीकर में रखा जाता है तो ये प्रणाली बन जाता है और बीकर की दिवारें सीमा बनाती हैं और शेश सब कुछ परिवेश है प्रणाली को तीन वर्गों में रखा जा सकता है खुली प्रणाली, बंद प्रणाली और विलगित प्रणाली खुली प्रणाली वो प्रणाली जो द्रविमान और उर्जा के परिवेश के साथ विन्माई कर सकती है उसे खुली प्रणाली कहते हैं बंद प्रणाली वो प्रणाली जो उर्जा का विनमय द्रवेमान के साथ नहीं बलकी परिवेश के साथ कर सकती है उसे बंद प्रणाली कहते हैं विल्गिद प्रणाली वो प्रणाली जो ना तो उर्जा का विनेमाई कर सकती है और ना ही द्रवेमान का परिवेश से उसे प्रतक भूत प्रणाली कहते हैं। प्रणाली की दशा से अभिप्राय प्रणाली के अस्तित्र से है जबकि इसके स्थूल गुण धर्म निश्चित मान रखते हैं। प्रणाली की इस्तिति में परिवर्तन लाते हैं। प्रणाली की दशा को संदर्बित है। परिवेश के साथ अंता क्रिया होने के बाद प्रणाली एक नई साम्यावस्था बनाती है। जिसे प्रणाली की अंतिम दशा कहते हैं। उश्मा गतिक प्राक्रम जो प्रक्रिया प्रणाली की दशा में परिवर्तन लाती है। उश्मा गतिक प्राक्रम कहते हैं। उश्मा गतिक प्राक्रम को निमनिलिखित वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। सम उश्मी प्राक्रम ये प्राक्रम इस्थिर तापमान पर होता है। इस्तिरोश्म प्राक्रम इस प्राक्रम में प्रणाली और परिवेश के बीच किसी उश्मा का इस्थानांतरण नहीं होता है। समदाबी प्रक्रम, ये प्राक्रम इस्थिर दाप पर होता है, सम आयतनिक प्रक्रम, ये प्राक्रम इस्थिर आयतन पर होता है. उर्जा इस्थानांतरण प्रणाली प्रणाली और परिवेश के बीच उर्जा इस्थानांतरण की दो महितपून विदिया हैं. उश्मा प्रणाली और परिवेश के दाब में भिनता है तो उर्जा का इस्थानांतरण कारी के रूप में हो सकता है। परिवेश के समान नहीं हो जाता। यदि प्रणाली का दाब कम है तो पिस्टन नीचे की ओर तब तक दबाया जाएगा जब तक की प्रणाली का दाब परिवेश के समान नहीं हो जाता। आंतरिक उर्जा आंतरिक उर्जा घटक कणों की गतिज और इस्थितिज उर्जा से बनी होती है। आंतरिक उर्जा अवस्था फलन है और आंतरिक उर्जा में तब परिवर्थन होता है जब उश्मा प्रणाली से परिवेश में या परिवेश से प्रणाली में इस्थानांत्रेथ होती है। विलिगिद प्रणाली की आंतरिक उर्जा इस्थिर रहती है। किसी प्रणाली की आंतरी कूर्जा दो प्रकार से परिवर्थित हो सकती है। उश्मा को प्रणाली में प्रवाहित होने दिया जाए या उश्मा को प्रणाली से बाहर जाने दिया जाए। प्रणाली पर या प्रणाली द्वारा कारे किये जाने पर, आंतरीक उर्जा में परिवर्तन इस प्रकार दिया जाता है, देल्टा U बराबर Q प्लस W, जहां Q प्रणाली को दी गई उश्मा है, W प्रणाली पर किया गया कारे है उक्तिस संबन्द में उश्मा गतिकी का ये पहला नियम है दाप आयतन कारे गैस भरे एक सिलेंडर के पारे में विचार करें जिसमें घर्शन रहित पिस्टन लगा है यदि बहरी दाप आंतरीक दाप से थोड़ा सा भी कम होगा तो पिस्टन उपर की ओर तब तक जाएगा जब तक बहरी दाप आंतरीक दाप के समान न हो जाए यदि आयतन और सिलेंडर का अनुप्रस्त परिछेद क्रमशा V और A है तो प्रणाली द्वारा किया गया कारे बराबर P गुणा A गुणा L जो P गुणे डेल्टा V के बराबर है आदर्श गैस का उद्द क्रमशा पीवी कारे आदर्श गैस से भरे एक सिलेंडर जिसका आयतन V है इसके बारे में विचार करें जिस पर घर्शन रहीत पिस्तन लगा है और जिसका बहरी दाप P है यदि दाप का अंतर अत्यंत सुक्ष्म है तो आयतन में विध्धी भी अत्यंत सुक्ष्म होगी अब दाप आयतन कारे के कारण प्रणाली द्वारा किया गया कारे भी सुक्ष्म होगा इस थिर बारी दाप P पर एक आदर्श गैस का विस्तार V2 से V1 तक करने हेतु किये गाई कारे की कुल मात्रा को माइनस दो दशमलव 303NRT लॉग P1 बटे P2 लिखा गया है एंथालिपी एंथालिपी अवस्था फलन का उप्योग इस्थिर दाप पर उशमा परिवर्तन के मापन के लिए किया जाता है ह बराबर यू जमा पी वी और डेल्टा ह बराबर डेल्टा यू जमा पी डेल्टा वी जमा वी डेल्टा पी इस तिर दाप पर डेल्टा पी बराबर शून आता डेल्टा ह बराबर डेल्टा यू जमा पी डेल्टा वी इस समीकरण को निम्न रूप में भी लिखा जा सकता है डेल्टा H बराबर QP डेल्टा U और डेल्टा H में निम्न सम्बंध है डेल्टा H बराबर डेल्टा U जमा डेल्टा NG R T जहां डेल्टा NG गैसिये गुणन फल के मूल की संख्या माइनस गैसिये अभिकारकों के मूल की संख्या है विस्तीर्ण वा गहन गुणधर्म विस्तीर्ण के गुणधर्म प्रणाली के वे गुणधर्म जो उसमें नहति द्रविकी मात्रा पर आधरित होते हैं उधारन, द्रविमान, आयतन, उर्जा, उश्मा थारिता, एंथालिपी, उतक्रमाप, मुग्द उर्जा आधी गहन, गुणधर्म प्रणाली के वे गुणधर्म जो उसमें नहति द्रविकी मात्रा से स्वतंत्र होते हैं उधारन, दाब, तापमान, घनत्व, विशिष्ट उश्मा, तरलता, प्रिष्ट तनाव आधी उश्मा धारिता किसी पदार्त के एक नमूने की उश्मा धारिता, उश्मा की वो मात्रा है, जो इसके तापमान को एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवश्यक होती है उश्मा धारिता दो प्रकार की गवोती है इस्थिर आईतन पर उश्मा धारिता और इस्थिर्दाप पर उश्मा धारिता उश्मा धारिता एक विस्तिर्ण मात्रा है ठोसों के लिए CP और CV परापर होते हैं और गैसों के लिए CP और CV भिन्न होते हैं उश्मा धारिता पदार्थ की मात्रा के समानुपाती होती है Q पराबर C V गुने डेल्टा T जहां डेल्टा T पराबर T F घटा T I पदार्थ की मोलर उश्मा धारिता पदार्थ के एक मोल की उश्मा धारिता होती है विशिष्ट उश्मा धारिता उश्मा की वो मात्रा होती है जो पदार्थ के एक यूनिट द्रव के तापमान को एक डिगरी सेल्सियस बढ़ाने के लिए आवशक होती है Q बराबर C गुणे M गुणे Δेल्टा T विशिष्ट उश्मा धारिता वा मोलर उश्मा धारिता गहन ग्राशियां है Q केलोरी मिती Q केलोरी मिती एक प्रयोगात्मक तकनीक है जिसमें रासायनिक प्रतिक्रिया में मुग्द की गई या अफशोशित की गई उश्मा की मात्रा मापी जाती है ये प्राक्रम एक बर्तन में किया जाता है जिसे कैलोरी मीटर कहते हैं जो तरल की ग्यात मात्रा में निमच्जित होता है जिस तरल में कैलोरी मीटर निमच्जित है उसकी उश्मा धारिता तथा कैलोरी मीटर की उश्मा धारिता ग्यात होने पर हम तापमानों में हुए परिवर्तन का मापन करके प्रयुक्त उश्मा की मात्रा ग्यात कर सकते हैं डेल्टा यू माप वेरसाइनिक अभिक्रियाएं इस तेर आहितन पर उश्मा अफशोशित होती है बॉम्ब कैलोरी मीटर में मापी जाती है एक स्टील का बर्तन ये सुनिश्चित करने के लिए पानी में डुबो दिया जाता है कि परिवेश में उश्मा का हिरास ना हो स्टील बॉम्ब में रखी शुद्ध डाई ऑक्सीजन में एक जोलनशील पदार्थ को जलाया जाता है अभिक्रिया में निकली उश्मा को बॉम्ब के आसपास के पानी में इस्थानांत्रित किया जाता है तथा इसके तापमान की निगरानी की जाती है चुकि बॉम्ब केलोरी मीटर सील होता है इसका आयतन परिवर्तित नहीं होता है कोई कारे नहीं होता है क्यूंकि अभिक्रिया बॉम्ब केलोरी मीटर में इस्थिर आयतन पर होती है पून अभी क्रिया द्वारा उत्पादित कैलोरी मीटर के तापमान में हुआ परिवर्तन QV में परिवर्तित हो जाता है ΔELTA H मापन इस्थिर दाप पर उश्मा में परिवर्तन की माप कैलोरी मीटर में की जा सकती है हम जानते हैं कि ΔELTA H बराबर QP इस्थिर दाप पर अफ्शोशित या मुग्द की गई उश्मा को अभिक्रिया की उश्मा या अभिक्रिया की एंथालपी भी कहा जाता है एक उश्मा क्षेपी अभिक्रिया में उश्मा उत्पन होती है और प्रणाली परिवेश में उश्मा मुग्द करती है अता QP रिनात्मक होगा और डिल्टा RHB रिनात्मक होगा इसी प्रकार उश्मा शोशी अभिक्रिया में उश्मा अफशोशित होती है और प्रणाली परिवेश से उश्मा प्राप्त की जाती है अता QP धनात्मक होगा और डिल्टा RHB धनात्मक होगा डेल्टा H और डेल्टा E में संबंध एंथालिपी प्रणाली की आंतरिक उर्जा और PV उर्जा का योग होता है ये एक मातरात्म कुन धर्म और अवस्था फलन भी है इसका गणितिये रूप से संबंध निम्न है H बराबर E जमा PV डेल्टा H को प्रयोगात्मक रूप से निर्धारित किया जा सकता है डेल्टा H बराबर H2 घटा H1 जो की HP का योग माइनस HR का योग के बराबर है उश्माक शेपी अभिक्रिया में डेल्टा H धनात्मक है उश्माक शोशी अभिक्रिया में डेल्टा H रनात्मक है डेल्टा H निरुपित करता है कि अभिक्रिया में होने वाला उश्मा परिवर्तन इस्थिर तापमान वा इस्थिर दाप पर होता है परिदिक्रिया के डेल्टा H और डेल्टा E में निम्न संबंध है डेल्टा H बराबर डेल्टा E जमा डेल्टा P डेल्टा V इसे निम्न रूप में भी लिखा जा सकता है डेल्टा H बराबर डेल्टा E जमा डेल्टा NG आर्टी जहां डेल्टा NG गैस मूलों की संख्या में परिवर्तन है अभिक्रिया की उश्मा ये एंधल्पी परिवर्तन है जो अभिक्रिया के दोरान उस समय होता है जब अभिक्रिया अभिकारकों की उब्भूग की गई राशियां और बने हुए उत्पादों की राशियां संतुलित राहसायनिक समिकरण के अनुरूप हों डेल्टा H2 माइनस डेल्टा H1 बराबर T2 घटा T1 गुने उत्पादों का CP गुने अभिकारकों का CP मानक अवस्था की स्थिती में व्यक्त की गई अभिक्रिया की एन्थाल्पी को मानक एन्थाल्पी अभिक्रिया कहते हैं उधारण आईए डेल्टा H वा डेल्टा E के मध्धे संबंध का एक उधारण देखें दी गई प्रतिक्रिया में एन्थाल्पी परिवर्तन डेल्टा H 298 केल्विन पर माइनस 92.38 किलो जूल है 298 केल्विन पर डेल्टा E क्या है आईए हल देखते हैं दिया है डेल्टा H बराबर घटा 92.38 किलो जूल डेल्टा NG बराबर 2 घटा 1.3 बराबर घटा 2 R बराबर 8 A 314 गुणे 10 की घात घटा 3 किलो जूल परतिमोल परतिकेल्विन हम जानते हैं कि डेल्टा H बराबर डेल्टा E जमा डेल्टा NG RT इसलिए डेल्टा E बराबर डेल्टा H घटा डेल्टा NG RT अब हम समीकर्ण में मान रखेंगे और गड़ना करेंगे हमें डेल्टा E बराबर घटा 87.42 किलो जूल पराब्द होता है इस प्रकार डेल्टा E का मान घटा 87.42 किलो जूल है अभी क्रिया की एंधालबी के विभिन रूप उत्पत्ती की एंधालबी ये उश्मा परिवर्तन तब होता है जब किसी योगिक का एक मोल उसके घटक तत्वों से प्राप्त किया जाता है स्वातंत्रत तत्वों की मानग एंधालबी शूने ली जाती है इसका मान योगिक की रासायनिक स्थिर्ता का निर्धारण करता है देहन की एंधालबी ये उश्मा परिवर्तन तब होता है जब किसी योगिक के एक मोल का वायु मंडल की आकसीजन में पौन रूप से देहन हो जाता है ये सदैव रनात्मक होता है क्योंकि देहन की प्राक्रम उश्मा क्षेपी होती है विलियन की एंधालबी ये उश्मा परिवर्तन तब होता है जब किसी पदार्थ का एक मोल विलायक की भारी मात्रा में विक्टित होता है ताकि और तनुकरण होने पर कोई भारी उश्मा परिवर्तन ना हो जल्योजन की एंथालपी ये उश्मा परिवर्तन तब होता है जब जलहीन पदार्त का पून जल्योजन होता है जलियोजन उश्माक्षेपी प्रक्रिया है क्यूंकि इसमें जल के अणूँ और मद्धेवर्ती धातु आयन में आबंध होता है सनलयन की एंथालपी ये ठोस पदार्थ के एक मोल को गलनांग पर पून द्रव बनाने है तो आवश्यक उश्मा परिवर्तन है वाश्पी करण की एंथालपी तरल पदार्थ के एक मोल को कौतनांग पर पून वाश्पू बनाने है तो आवश्यक उश्मा परिवर्तन उदासीनी करण की एंथालपी ये वो उश्मा परिवर्तन है जब तनू विलियनों में एक ग्राम अम्ल का सम्तुल्ले तनू घोल द्वारा एक ग्राम ख्यार को उदासीन करता है हाइड्रोजनी करण की एंथालपी ये एंथालपी परिवर्तन तब होता है जब असंत्रिप्त कारबनी क्योगिक का एक मूल पून हाइड्रोजनी करित हो जाता है संक्रमण की एंथालपी ये उश्मा परिवर्तन तब होता है जब बदार्थ का एक मूल एक प्रानुवर्ती सौरूप से दूसरे में संक्रमित होता है उश्मा रसाइन के नियम लावोई सियर लेपलेस का नियम अभिक्रिया के दौरान होने वाला एंधालपी परिवर्तन जो परिमाण में बराबर हो लेकिन उद्ध क्रम ही प्राक्रम में होने वाले एंधालपी परिवर्तन में इसका चिन्न विपरीत हो हेस का नियम हेज का नियम ये कहता है कि प्राक्रम के दौरान एंथालपी परिवर्तन केवल आरंभिक और अंतिम अवस्था पर निर्भर होता है और उस मार्क से प्रभावित नहीं होता है जिस पर ये प्राक्रम किया गया हो हेसकनियां बहुत सी प्रतिक्रियाओं की एंथालपी की गणना करने में सहायक है, जो वहवाहरिक रूप से संभव नहीं है, जैसे संदचना की एंथालपी, संक्रमण की एंथालपी, जलियोजन की एंथालपी आदी. बॉंड एंथालपी जो आबंद उर्जा का होता है, लेकिन एक से अधिक आबंध वाले बहु पर्माणुकनू में शब्द आबंद व्योजन उर्जा का अर्थ आबंद उर्जा के समान नहीं होता है. आबंद उर्जा वो आसद मात्रा है जो किसी कैसी अणू में उस प्रकार के एक मोल के आबंद को तोड़ने के लिए आवश्यक होती है अभी कार्गों व उत्पादों की बॉंड उर्जा ग्यात होने पर अभी क्रिया की डेल्टा एच की कणना की जा सकती है स्वाता प्राक्रम वे भौदिक या रासायनिक प्राक्रम जो एक दिशा विशेश में दी गई अवस्थाओं में स्वयम अथवा समुचित प्रारंब के साथ होती है स्वाता प्राक्रम कहलाती है सभी प्राकृतिक प्राक्रम स्वाता प्राक्रम होते है स्वाता प्राक्रम दिये गए अवस्थाओं में स्वाता प्राक्रम अपने प्राक्रम को प्रतिलूमेत नहीं कर सकता है इस ब्रहमांड में होने वाला कोई भी भौतिक या रासायनिक प्राक्रम तभी स्वाता हो सकता है जब वो ब्रहमांड के उत्क्रम माप में बढ़ोत्री के लिए उत्तरदाई हो किसी प्राक्रम के स्वाता होने के लिए आवशक है कि डेल्टा एस प्रहमांड शून से अधिक होना चाहिए यदि डेल्टा एस योग बराबर शून तब ये सामय अवस्था में है गिप्स उर्जा वो उर्जा जो विशिष्ट अवस्थाओं में प्रणाली से निशुलक उपलप्त है और जो प्योगी कारियों में स्तेमाल की जा सकती है गिप्स उर्जा कहलाती है प्रणाली से सम्बंद संपुन उर्जा का एक भाग रेंडम उर्जा होता है जो कारे में रूपान तरणिये नहीं है गिप्स उर्जा को निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है G बराबर H घटा T S गिप्स उर्जा अवस्था फलन है और इसकी काई जूल प्रतिमोल है प्राकरम के दोरान गिप्स उर्जा में परिवर्थन G दो घटा G एक दोरा दिया जाता है जो डेल्टा H घटा T डेल्टा S के पराबर है प्रणाली का गिप्स उर्जा परिवर्थन दिये गए संबंध द्वारा डेल्टा S योग से संबंधित है प्रणाली का डेल्टा G बराबर माइनस T डेल्टा S योग विशेश अवस्था में प्रणाली का गिप्स उर्जा परिवर्थन उप्योगी कारे को निरूपित करता है जो प्रणाली से पीवी कारे के अलावा प्राप्पे हो मानक गिप्स उर्जा निर्माण मानक अवस्था में अपने घटक तत्वों से योगी के एक मोल के निर्माण की दौरान आने वाली मुक्द उर्जा परिवर्थन मुक्द तत्वों का डेल्टा GF0 उनकी मानक अवस्था पर शूनने लिया जाता है मानक उर्जा परिवर्थन अविकारकों वा उत्पादों का मानक मुक्द उर्जाओं से निम्न रूप में संबंदित होता है डेल्टा G0 बराबर उत्पादों का डेल्टा GF0 का योग माइनस अविकारकों का डेल्टा GF0 का उयोग डेल्टा जी नॉट अभिक्रिया के डेल्टा एच नॉट और डेल्टा एस नॉट से निम्नानुसार संबन्दित है डेल्टा जी नॉट परावर डेल्टा एच नॉट मैनस ती डेल्टा एस नॉट डेल्टा जी नौट सामेस्थरंग से निम्नानुसार सम्मदित है डेल्टा जी नौट वरापर घटा दो दशमलव 303 आठी लोग के क्या आप जानते हैं शब्द एंट्रॉपी की खोज जर्मन भौतिक शास्त्री रुडोल्फ क्लॉसिस द्वारा 1865 में की गई थी उर्जा के अप वैईत होने के बाद इसे फिर से इस्तिमाल नहीं किया जा सकता है जैसे हम बर्फ पिखलने के बाद फिर से इगलू नहीं बना सकते तापमान निकायों के बीच आंतरिक उर्जा प्रवा की दिशा पताता है और उन निकायों के बीच औसद गतिज उर्जा पर गमन को संकेती करती है ताप ये उर्जा परमानों किया अनु कि स्तर पर वास्तों में गतिज उर्जा का एक प्रकार है जितना अधिक इन कड़ों की गती होगी, उतनी ही अधिक ताप ये उर्जा होगी साहरांश आईए हमने जो कुछ भी सीखा है उसे संख्षेप में तोहराएं विज्ञान की वो शाखा जो उश्मा और उर्जा के अन्ने प्रकारों के साथ उनके मातरात्मक संबंदों पर चर्चा करती है उसे उश्मा गतिकी कहते हैं वो प्रणाली जो उर्जा का विनमेत्र विमान के साथ ना करके परिवेश के साथ लेकिन कर सकती है उसे बंद प्रणाली कहते हैं। कारे के रूप में हो सकता है। आंतरी कूर्जा घटक कड़ों की गति जूर्जा और इस्थितिज उर्जा से बनी होती है। आंतरी कूर्जा अवस्था फलन होती है। पदार्थ के एक नमूने की उश्मा धारिता उश्मा की वो मात्रा है जो तापमान को एक डिगरी सेलसियस पढ़ाने के लिए आवश्यक होती है। केलोरी मिती एक प्रयोगात्मक तकनीक है जिसमें रासाइनिक प्रतिक्रिया में मुक्त की गई या अफशोशित की गई उश्मा की मात्रा मापी जाती है। वो उश्मा जो विशिष्ट दशा में प्रणाली से निशल को उपलब्ध होती है और जिसका अस्तिमाल उप्योगी कारियों में किया जा सकता है। गिप्स उश्मा कहलाती है।